कभी कभी क्या होता है कि मा की हड़ी छोटी होती है या मा के अंदर कुछ ने कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशन होते हैं जिससे कि हम नॉर्मल डिलिवरी नहीं करा सकते मशकार मैं डॉक्टर शीलू गुल मैं एक इस्तरी और प्रशूती रोग बिसे शग्ये हूँ और मैं पिछले पान साल उसे हरिटेज हास्पिटल में कारे रत हूँ आज मैं आपको सेजेरियन सेक्शन क्या है इसके बारे में बताना चाहूँगे सेजेरियन सेक्शन एक उपरेशन की प्रक्रिया है जिसमें हम डिलिवरी जो योनी के माध्यम से न कराके पेट में और गर्भासे में चीरा लगाकर बच्चे को निकालते हैं आपरेशन क्यों किया जाता है कभी कभी क्या होता है कि 9 महीना पूरा होने के बाद भी बच्चे का सर नीचे नहीं आता बच्चे का सर थोड़ा बड़ा होता है और या मा की हड़ी छोटी होती है या मा के अंदर कुछ ने कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशन होते हैं जिससे कि हम नॉर्मल डिलिवरी नहीं करा सकते उस केस में मा की जान को या बच्ची की जान को खत्रे से बचाने के लिए यह आपरेशन किया जाता है यहाँ एक सिंपल सरल आपरेशन है हमारे हॉस्पिटल में इस आपरेशन की बहुत अच्छी सुविधा है धन्यवाद